एरवाना के बारे में दो इंपोर्टिन पार्ट में ये शौर्ट वीडियो में बताऊंगा पहला है आप अगर चार इंच का पाच इंच का एरवाना लेके जा रहे हैं पालने के लिए तो चांसेस बहुत जादा है कि इस टाइम पे वो स्टिक्स जो एरवाना स्टिक होता है जो ड्राइफूड होता है पैलेट्स वो नहीं खाएगा क्यूंकि वो जो स्टिक का साइज होता है वो उसको निगल नहीं पाता है इसके लिए स्ट्राइम में ब्लाड ओम्स जो होता है वो या फिर स्रिम चोटा-चोटा टुगरा करके ये सब दीजे तो वो इजी ली उसको निगल पाएगा और डाइजेस्ट कर पाएगा कभी भी चार इंच पाच इंच एरवाना के साथ औसकर पैरोर ये वो रखने का कोशिश मत कीजे प्लैन मत कीजे क्योंकि अभी वो ना छोटा है ना तो उसका इम्मिनिटी पावर कम है वो थोड़ा कमजोर है औसकर पैरोर इसका ग्रोथ हो जाएगा तो उसको डिस्टप करेगा मार भी सकता है तो एरवाना जब साथ आट इंच का हो जाएगा तब कम्मिनिटी का सोची